उत्तरी पश्चिमी दिल्ली के भारत नगर थाना इलाके में पुलिस को मिली दो डेड बॉडी. एक मृतक का नाम अनुराग तो दूसरे मृतक का नाम साहिल है. दोनों मामले अलग-अलग थाने के है पर जिनकी हत्या हुई है वो दोनों दोस्त बताए जा रहे है. अनुराग दिल्ली के संगम पाक इलाके के रहने वाला है. जबकी साहिल दिल्ली के अंबेटकर नगर थाने इलाके के रहने वाला था. खटना शुक्रवा दो पहर की है जब अनुराग की डेड बॉडी को लेकर उसके रिष्टेदार अपनी बहन के यहां पहुँचे. और उस सिलेवार तरीके से समझाते हैं. दरसल अनुराग पिछले दो महीनों से अपनी बुआ के घर पर रह रहा था. जहां उसकी दोस्ती साहिल नाम के एक लड़के से हुई. शुक्रवा दो पहर करीब धाई बजे साहिल की पिस्टल से संदिग्धा हालात में मौत हो गई. संदि अनुराग के छोटे भाई को इतनी बुरी लगी कि उसने साहिल की छाती पर चाकूँं से कई वार कर दिये. जिसके बाद उसे तुरंत नजदीक के दीप्चंद बंदू अस्पताल ले जाया गया जहां इलाज के दोरान साहिल की भी मौत हो गई. उसके बाद अनुराग की जैड बॉडी को भी दीप्चंद बंदू अस्पताल लाया गया. जहां से अब दोनों की जैड बॉडी को अलग-अलग अस्पतालों में पोस्ट माटम के लिए भेज दिया गया है. जिससे दोनों परिवारों के बीच तनाव न बने. फिलहाल पुलिस जांच में जुटी ह साहिल की हत्या के मामले की भारत नगर थाना पुलिस कर रही है. जबकि अनुराग के हत्या की जांचम बेट कर नगर थाना करेगी. यदि अभी तक आपने मेट्रो न्यूज यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंथ ही अपने आसपास की हर छोटी बड़ी खबर के लिए मेट्रो न्यूज यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको समय पर हर खबर मिलती रहे. जो लड़का पताने आया वह कौन था जानते उसको पता नहीं कोन है ठीक सब्सुना क्या जानकारी आपको मिली जानकारी में जिए कि छत पशेगिरा हमें कुछ ने बदा रहा है कि प्रूण कट्टी थी हमें क्या वह रहा है हम तरोई राट में मसगे थी यह कहां पर हुआ हाथ सापको क्या मालूं पड़ा दक्षिनपुरी दक प्रूण को दिखिनपुरी जाती ही बैं अच्छा और कुछ में हाया है मैं आरताम को यह पत्क्या हो बाद में क्या मालूं पड़ा और सच्चाई क्या निकली तब वह पुशारे निकालेंगे ना उमसे पूस के ली अमसे नी पदाना सच्चाई का पूस के ली आपको क्या